Hello friends, welcome to study stage. तो आज की इस वीडियो में हम लोग rupaye ka itihas जानेंगे। यानी rupaye ka itihas कहने का मतलब क्या है कि प्राचीन समय में मतलब कौन-कौन सी मुद्राएं होती थी और कौन-कौन सी मुद्राओं से होकर गुजरना पड़ा हमें, जो आज हम रुपए तक पहुंचे हैं। तो यहाँ पे हमने, अ, सारी मुद्राएं को लिख रखा है। यहाँ पे फूटी कौड़ी से क्या बना, कौड़ी से फिर क्या आगे बना, दमड़ी से क्या बना, धेला से क्या बना, पाई से क्या बना, जो हम रुपया तक पहुंचे, इन सारे को हम डिस्कस करेंगे। और, अ, कितनी फूटी कौड़ी में कितनी कौड़ी होती है, कितने पाई में कितने पैसे होते हैं, ये सब हम आज की वीडियो में समझेंगे। तो चलिए पहले समझते हैं कि फूटी कौड़ी से क्या बना। फूटी कौड़ी से हमारा यहाँ पे जो बना है वो कौड़ी बना है। फूटी कौड़ी से यहाँ पे कौड़ी बना, ठीक। ये आप अच्छे तरीके से समझते चलिए rupaye ke itihas को। अ, कौड़ी से हमारा क्या बना, तो कौड़ी से यहाँ पे हमारा बना दमड़ी। कौड़ी से हमारा क्या बना, तो कौड़ी से यहाँ पे दमड़ी बना। फिर नेक्स्ट हमारा दमड़ी से आगे क्या बना, तो दमड़ी से आगे यहाँ पे बना हमारा ढेला। ढेला यहाँ पे दमड़ी से बना। और ढेला से आगे क्या बना, तो ढेला से हमारा जो है पाई आगे बना। ये सब, अ, प्राचीन मुद्राओं का इतिहास है। ढेला से पाई बना। पाई से हमारा फिर आगे क्या बना, तो पाई से हमारा आगे बना पैसा। पाई से हमारा आगे क्या बना, पैसा बना। नेक्स्ट आगे हम देखते हैं यहाँ पे आगे हमारा क्या है, पैसा। पैसा से हमारा क्या बना, तो पैसा से हमारा बना आना। पैसा से क्या बना, तो पैसा से आना बना। और आने से आगे क्या बना, तो आने से हमारा बना यहाँ पे रुपया। यानी फाइनली जो हम इतनी मुद्राओं से होते हुए गुजरे तब जाकर के यहाँ पे हमारा रुपया बना। अब हम समझते हैं कि कितनी फूटी कौड़ी से कितना पैसा बना या फिर कौड़ी बना, कितनी कौड़ी से दमड़ी बनी या फिर कितने पाई से पैसा बना, ठीक। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे हमारा है तीन फूटी कौड़ी। तीन फूटी कौड़ी इक्वल टू क्या होता था पहले, तो तीन फूटी कौड़ी इक्वल टू एक कौड़ी होता था, ठीक। तीन फूटी कौड़ी इक्वल टू एक कौड़ी होता था पहले। दस कौड़ी से हमारा आगे क्या बना, तो दस कौड़ी इक्वल टू एक दमड़ी होता था। दस कौड़ी इक्वल टू एक दमड़ी के बराबर होता था। और दो दमड़ी इक्वल टू क्या होता था, तो दो दमड़ी इक्वल टू होता था हमारा एक धेला। ये सब हमारा रुपए का इतिहास है। दो दमड़ी इक्वल टू हमारा एक धेला के बराबर होता था। और 1.5 पाई, ये कहने का मतलब क्या है, डेढ़ पाई। डेढ़ पाई किसके बराबर होता था, तो डेढ़ पाई जो है हमारा एक धेला के बराबर था उस समय, एक धेला, ठीक। डेढ़ पाई इक्वल टू एक धेला के बराबर था। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा क्या है, तीन पाई। तीन पाई इक्वल टू कितने पैसे के बराबर था, तो तीन पाई इक्वल टू एक पैसा। देखिए कैसे कैसे होकर के हमारा पैसा बना, आना बना, फिर जाकर के रुपया बना। तो तीन पाई जो है कितने के बराबर था, तो एक पैसे के बराबर था तीन पाई। नेक्स्ट है हमारा चार पैसा। चार पैसा कितने के बराबर था, तो चार पैसा जो है हमारा एक आने के बराबर था।
चार पैसा इक्वल टू एक आना, ठीक, या फिर एक आने। और यहाँ पे नेक्स्ट हमारा क्या है, सोलह आना। सोलह आना कितने के बराबर था, तो सोलह आना जो है हमारा एक रुपया के बराबर था। तो फाइनली जो है हमारा यहाँ पे रुपया यहाँ पे बना सोलह आना इक्वल टू एक रुपया। और फिलहाल अभी जो है एक रुपया कितने पैसे के बराबर है, मतलब कितने पैसे इक्वल टू एक रुपया, तो आप लोगों को पता है सौ पैसे, सौ पैसा इक्वल टू एक रुपया होता है। तो ये यहाँ पे जो है रुपये का इतिहास था। और देखिए प्राचीन जो मुद्रा थी और हमारी आज की बोल चाल की भाषा में है जो उसका कहावत के रूप में इस्तेमाल होता है। जैसे कि क्या है, एक फूटी कौड़ी भी नहीं दूंगा, मतलब फूटी कौड़ी तो पहले के ज़माने का यहाँ प्राचीन मुद्रा है, लेकिन अभी के ज़माने में क्या है, कहावत के रूप में उसका यूज हो रहा है। एक फूटी कौड़ी भी नहीं दूंगा, ये हमारी बोलचाल की भाषा में कहावत के रूप में इस्तेमाल होता है। पाई पाई का हिसाब रखना, चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए। तो ये सब यहाँ पे रुपए का इतिहास था, प्राचीन मुद्राओं का इतिहास था। तो I hope ये अच्छे तरीके से आपको समझ में आया होगा रुपए का इतिहास। आप जो है कहीं से लिख भी सकते हैं या फिर अपने मोबाइल में स्क्रीनशॉट कर लीजिए, जिससे कि आप, अ, अ, आपको पता रहे पिछले, अ, जितने भी रुपए का इतिहास है उसके बारे में। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.